शायद हम जिक्र भी ना कर पाए,
और आज के टाइम पे किसी के पास समय कहाँ,
लेकिन आप फिक्र ना करें,
क्योंकि हम लेकर आए हैं ऑल टाइम आपका फेवरेट शो AaoBatenkarein.
बातें जो है आपके और मेरे दिल के बेहद करीब।
तो ऐसी ही बहुत सारी बातें करने के लिए जुड़िए हमारे साथ लाइव प्रोग्राम में।
तो कॉल करने के लिए नंबर डायल करें zero one seven two four seven eight double four zero one. Ram Ram.
Ram Ram.
नमस्कार, haryanabeats देख रहे सभी दर्शकों का बहुत बहुत स्वागत है आपके मनपसंद शो AaoBatenkarein में। हर रोज की तरह हम कोशिश करते हैं कि वो टॉपिक, वो सारी बातें हम आपके साथ करें जो अक्सर वो बातें जो आप अपने दोस्तों से, अपने रिश्तेदारों से करना चाहते हैं लेकिन किसी वजह से वो कर नहीं पाते, चाहे वो आपके शर्माने का तरीका हो या फिर आप हिचकिचाते हो सारी बातें करने में। तो इस प्रोग्राम के माध्यम से वो सारी जो दिल की बातें हम कोशिश करते हैं कि आप हमारे साथ वो बातें शेयर करें। उसके अलावा जो बातें आप देखते हैं अपने अड़ोस पड़ोस में, अपने समाज में या फिर टीवी चैनल्स पर जो घटनाएं अक्सर होती रहती है हमारे जीवन में हम देखते हैं, तो वो सारी घटनाओं को आप चाहते हैं कि देखो पहले क्या होता था कि जैसे ही हम घर से बाहर निकलते थे तो जैसे शहरों में तो होता था कि मोस्टली पार्कों में बैठकर अपने दोस्तों के साथ वो बातें पर चर्चा किया करते थे कि देखो वहाँ पर ये होगा, यहाँ पर वो हो गया, तो वो सारी बातें आप चर्चा किया करते थे। या फिर गांव में होते थे तो गांव में भी बैठकों में बैठ के या फिर ऐसे नीम के नीचे बैठकर तो वो सारी बातें आप गांव में भी किया करते थे। लेकिन अब lockdown की वजह से वो सारी बातें दबी ना रह जाए, तो इस प्रोग्राम के माध्यम से AaoBatenkarein प्रोग्राम के माध्यम से हम कोशिश करते हैं कि वो सारी बातें आप हमारे साथ शेयर करें। तो जैसा कि आपकी स्क्रीन पर एक नंबर जो चल रहा है उस पर कॉल करके वो सारी बातें आप हमसे कर सकते हैं। इसके अलावा हम एक कोशिश करते हैं कि कुछ एक ऐसा टॉपिक पर हम डिस्कशन करें जो समाज से रिलेटेड हो और एक जो समाज को आईना दिखाता हो, जो सामाजिक टॉपिक हो तो हो ही हो, साथ ही उसका आपकी लाइफ से सीधा सीधा जुड़ाव हो। तो ऐसा ही है रोज की तरह जैसे हम कोशिश क-, रोज I think बहुत लंबे टाइम से हम भी एक जो lockdown चल रहा है तो हमको चाहकर भी कोशिश करते कि इससे निकल जाए, बट निकल नहीं पाते। तो घूम फिर के हर बार हमें इसी पर चर्चा कर रहे हैं कि lockdown कब खुलेगा, कब तक चलेगा, कैसे आप lockdown का पालन कर रहे हैं, घरों पर क्या क्या कर रहे हैं। तो मोस्टली कई दिनों से यही चीज़ें चल रही हैं। तो आज हमने थोड़ा सा कोशिश की है कि आज हम थोड़ा सा lockdown से हट के थोड़ी सी बातें करेंगे। और आज का जो हमारा जो टॉपिक है, हम चर्चा करेंगे कि जिस तरह से खासकर समाज में जो एक शादियों के लेकर जो सोच होती है वो उसमें कितना बदलाव आया है। जैसे अगर मैं पहले की बातें करूं तो जैसे पहले ज़माने में होता था कि जो हमारे बड़े बुजुर्ग होते थे या फिर जो गांव के, अ, बड़े मान सम्मान के योग्य, अ, लोग होते थे, मोस्टली वही जाकर ही मतलब शादी के जो रिश्ते तय करते थे। लेकिन अब क्या हो गया कि लोग खासकर अभी जो मेंटलिटी लोगों की सोच में इतना बदलाव आया है। पहले क्या होता था कि देखते थे कि लड़का कैसा है, उसका घर परिवार कैसा है, तो ये सारी चीज़ों को ध्यान में रख के ही लोग रिश्ता करते थे। बट आजकल मोस्टली क्या होता है कि पैसा कितना है या फिर सरकारी नौकरी है कि नहीं है, वो ये नहीं देखेंगे कि वो इंसान की सोच कैसी है, उसका परिवार कैसा रहा है, क्या उसकी बेटी को वो शादी के बाद खुश रखेगा कि नहीं रखेगा। तो उस चीज़ से किसी को कोई लेना देना नहीं है कि बस पैसा होना चाहिए कि लड़की तुम्हारी ऐश करेगी। उसके बाद जितनी सारी बहुत, क्योंकि बहुत सारे ऐसे एग्जाम्पल भी आए हैं कि जैसे शादी के बाद लड़ाई झगड़ा होना, अंडरस्टैंडिंग ना हो पाना, तो उन चीज़ों के बारे में आज कोई नहीं सोचता। बस सिर्फ यही सोचते हैं कि पैसा, सरकारी नौकरी। खासकर हमारे जो हरियाणा में वे तो खासकर ये जो देहात के लोग हैं, तो वहाँ पर ये जो थिंकिंग, जो मेंटलिटी है जो बन रही है, तो कहीं ना कहीं वो समाज में भी बदलाव लेकर आ रही है। क्योंकि जो लोगों की सोच है वो पैसे की तरफ है। क्योंकि इंसान पर क्या होता है कि जो मॉरल वैल्यू हमेशा जो रहे कि एक अच्छे संस्कार देना अपने बच्चों को, एक आज्ञाकारी इंसान बनना, बड़ों की रिस्पेक्ट करना, लोगों का सम्मान करना, वो जो सोच होनी चाहिए उस सोच में भी बहुत बदलाव आ रहा है। उसकी वजह से अब क्या करते हैं कि सभी के सभी एक रेस में लग गए हैं कि पढ़ाई करनी है, पढ़ाई करने के बाद नौकरी करनी है। और अब जीवन का जो सबसे बड़ा मोस्टली सभी ने एक लक्ष्य बना लिया है कि भाई पहले पढ़ाई, उसके बाद नौकरी करनी है, नौकरी पे लग गया तो उसके बाद फिर ही तब जाके शादी होगी। मतलब जी घुमा फिरा के सबसे बड़ा इंसान का लक्ष्य बन गया कि शादी करनी है। जैसे कि मतलब बस इससे बड़ा तो कोई अचीवमेंट हो ही नहीं सकता कि शादी हो जाए, बस यही अचीवमेंट हो गया। तो लोगों की सोच में इतना जो बदलाव आया है, तो हम भी चाहेंगे हमारे दर्शकों की आप भी अपने, आपको क्या लगता है कि जो ये जो सोच में बदलाव आया है, पहले के ज़माने की जिस तरह की सोच होती थी और आज आज के ज़माने में जिस तरह लोगों की सोच होती है, तो आपका इस पर क्या कहना है? तो कॉल करके जो स्क्रीन के ऊपर आपके एक जो नंबर चल रहा है उस पर कॉल करके आप हमें बता सकते हैं, आप अपनी राय हमारे साथ शेयर कर सकते हैं। उसके अलावा अगर आप इस टॉपिक में इंटरेस्टेड नहीं है, आप और बातें करना चाहते हैं, अपने दिल की कोई भी बातें हमसे शेयर करना चाहते हैं, अपने बारे में बताना चाहते हैं, क्योंकि मोस्टली होता है कि सभी को ये रहता है कि मैं अपने बारे में बताऊं कि कोई तो जाने मेरे बारे में, बट आप चिंता मत करिए, अगर आपके दोस्त, आपके यारे प्यारे आपकी वो सारी बातें नहीं सुनते हैं तो हम यहाँ पर बैठे, हम आपकी वो बातें सारी ज़रूर सुनेंगे। तो जैसा कि फिलहाल आज के आज हम टॉपिक पे आ जाते हैं, तो लोगों की इस सोच में बहुत सारा बदलाव आ रहा है। और एक खास कर ये क्या होता है कि जैसे नौकरियां भी लग जाती हैं तो अभी भी बहुत सारे ऐसे एग्जाम्पल आते हैं कि जब शादी होती है तो दहेज का सब मानते हैं कि दहेज नहीं लेना चाहिए, दहेज नहीं होना चाहिए, बट जो बड़े जितना बड़ा अफसर होता है वो उतना ही बड़ा ज़्यादा दहेज लेता है। अगर मान लीजिए अगर कोई किसी की ए ग्रेड की नौकरी लगी है, अच्छी खासी नौकरी लग गई है, तो वो ये नहीं कहे कि वो दहेज को अवॉइड करेगा, वो उतना ही ज़्यादा पैसा लेगा। मान लो कि अगर किसी की बड़ी नौकरी है तो वो गाड़ी भी ले लेगा, जिसकी थोड़ी सी छोटी नौकरी लगी है वो मोटरसाइकिल ले लेगा। लेकिन तो इस तरह से जो एक लेवल सा बन गया कि हाँ इस इतनी आपकी इतनी बड़ी नौकरी उतना बड़ा दहेज है। तो इस तरह का बदलाव आजकल के जो समाज में हमारे ये आ रहा है। वो तो शुक्र है कि lockdown चल रहा है तो लोगों को इतना सारी चीज़ें सामान नहीं ले पा रहे हैं और इतना सारा मतलब अरेंजमेंट जो लाखों का खर्चा होता है शादियों में, तो वो चीज़ें भी नहीं हो पा रही हैं। कहीं ना कहीं ये अच्छी बात है क्योंकि इतना सारा पैसा हर साल, हर साल तो नहीं मतलब कहूँगा कि हर जब भी शादियों का सीज़न होता है तो बे- बेवजह ही इतना सारा पैसा वेस्ट हो जाता है। और खासकर जो लड़की वाले हैं, लड़की के घर वाले हैं, उन पर बेवजह का इतना सारा प्रेशर झेलना पड़ता है। और सबसे मेन वजह हमारे समाज की यही है कि इसी वजह से लड़कियों पर इतना सारा उनको एक अ, बोझ भी समझा जाता है और ये सोचते हैं कि चलो देखो लड़की तो पराया धन है, और इतना सारा वो सोचते हैं कि अब लड़की पे इतना पैसा अगर हमने खर्च कर दिया तो फायदा क्या है, क्यों खर्च करें। खासकर पढ़ाई, पढ़ाई के लेकर भी ऐसे समाज में सोच बन जाती है कि पढ़ाई, लड़की को क्या पढ़ाना, तो वो अगले घर जाके अगर नौकरी भी लगी तो अगले जा-, घर जाके कमाएगी, हमारे लिए क्या करेगी। तो इस तरह की जो सोच में बदलाव, उनको इस चीज़ से नहीं ले रहा कि अगर लड़की को आप पढ़ा रहे हैं तो वो समाज के बारे में सीखेगी, परिवार को कैसे चलाया जाता है वो सारी चीज़ें भी सीखेगी। और अगर वो नौकरी लग भी जाती है तो कहीं ना कहीं आप लोगों का भी नाम है, पेरेंट्स का भी नाम हुआ कि देखो इब-, उस फलाने की ल-, लड़की है नौकरी पे लग गई है, तो डेफिनेटली दो दो परिवारों के लिए बड़े गर्व की बात होगी कि उनकी बेटी कामयाब हो रही है। तो लड़कियों को पढ़ाना बहुत जरूरी है, तब तक वो जो सेल्फ इंडिपेंडेंट अगर वो नहीं बनेंगे तो समाज कैसे खड़ा होगा। मोस्टली हमेशा जैसे क्या हुआ कि पुराने समाज से, जैसे पुराने ज़माने में कुछ चीज़ें अच्छी थी तो कुछ बुरी भी थी। जैसे पहले जैसे लड़कियों को इतना मतलब पैरों की जूती के समान समझा जाता था, लेकिन आज इस सोच में बदलाव हुआ है। लेकिन कुछ चीज़ें जो अच्छी थी कि पहले जो शादियां होती थी मोस्टली वो हमेशा यही देख के हो जा-, होती थी कि लड़का क्या कर रहा है, लड़का नेचर का कैसा है, खासकर उसकी फैमिली कैसी है, उसका जो परिवार, बल्कि वो तो ऐसे सात पीढ़ियों तक की भी देखते थे कि परिवार पे कोई बट्टा बट्टा तो नहीं लगा, उनके जो परिवार में उनके बाप कैसे हैं, दादा कैसे रहे हैं, तो वो सारा चीज़ें देखकर ही वो रिश्ता करते थे। बट आज ऐसा ही चीज़ें हुआ कि लड़का चाहे शराब पीता हो, कितना झगड़ा, उसका स्वभाव कितना कैसा भी हो, कितना वो आवारागर्दी, अ, करता हो या फिर उसका पास्ट इतना गंदा गया हो, तो ये चीज़ों से किसी को कोई लेना देना नहीं। ये पूछते कि लड़का करता क्या है, लड़का सरकारी नौकरी है, फिर तो आंख बंद करके कर दो जी रिश्ता, चाहे फिर उसके बाद आ, उनकी बेटी खुश रहे या ना रहे, उन लोगों की सोच मिले या ना मिले, उससे कोई लेना देना नहीं। बस ये होता है कि बस हाँ हमने तो देखो ऐसे, आ, अपने खासकर रिश्तेदारों को दिखाना होता है कि देखो हमने तो हमारी बेटी की इतने अच्छे घर में शादी कर दी है, इतनी वो हमारा दिमाग तो इतना पैसा कमा रहा है, ये कमा, बट वो ये नहीं देखेंगे कि उनकी बेटी को क्या वो खुश रख रहा है, क्या उनकी सोच है वो मिल पा रही है। क्योंकि देखो जीवन बहुत लंबा होता है। मान लीजिए कि कोई लड़का है वो सब प्राइवेट जॉब कर रहा है या फिर जो है कोई और काम कर रहा है, छोटा काम कर रहा है। देखो काम वैसे छोटा बड़ा नहीं होता, बट अगर हमें उन लोगों की सोच के हिसाब से कहें तो कि अब मान लीजिए कोई वो छोटी जो नौकरी कर रहा है, तो बेट क्या होता है कि इंसान देख के सबसे इंपॉर्टेंट होता है कि वो इंसान का नेचर कैसा है। अगर वो इंसान अच्छा है तो डेफिनेटली अगर वो करने वाला तो डेफिनेटली, अब मान लीजिए अगर उस वक्त वो थोड़े से पैसे कमा रहा है तो आने वाले टाइम में अगर वो इतनी काबिलियत रखता है, इतना टैलेंटेड है, तो डेफिनेटली वो आगे बढ़ेगा लाइफ में और वो कामयाब भी होगा। और ऐसे इंसान होते हैं कि जो अपनी वाइफ को भी उतना ही सपोर्ट करते हैं। तो सबसे इंपॉर्टेंट होता है कि उस इंसान की मेंटलिटी, उसकी सोच कैसी है।
क्योंकि ये देख लिया जी, अगर कोई बड़ी नौकरी पे लगा है, अगर आप अगर आप अपनी बेटी को उनके उसके घर पे भेजते हो, अगर आपकी बेटी को वो पैरों की जूती के समान वो समझता है, उसकी वैल्यू भी नहीं करता, उसको मारता पीटता भी है, तो क्या आप उस वक्त खुश रह पाएंगे? क्या वो रिश्तेदार फिर उस चीज़ की जिम्मेवारी, जिम्मेवारी ले पाएंगे कि जिन्होंने मतलब बोलते थे कि हाँ देखो मतलब ये, ये, इतनी बड़ा जगह रिश्ता करा दिया, मतलब जहाँ पर आप इतनी मतलब कोशिश करते थे कि हवा बनाने की, देखो हमारी इतने घर पे रहे हैं। क्योंकि देखो रिश्तेदारों का जो काम होता है, हमेशा रिश्तेदार मोस्टली क्या होते हैं, जब भी उनको सलाह देनी होती है तो वो हमेशा आगे रहेंगे, लेकिन जब जिस प्रकार की कोई भी मुसीबत आती है, कोई भी घर में कुछ घटना घट जाती है या फिर उनकी ज़रूरत होती है, तब कभी भी आप देखना कि कोई भी रिश्तेदार आपके साथ नहीं खड़ा होगा। क्या हुआ, जो अच्छे रिश्तेदार होंगे, अच्छे लोग होंगे, जो आपके अच्छे हितैषी होंगे, वही लोग आपके साथ खड़े रहेंगे। लेकिन इस लोग, इस तरह के जो लोग होते हैं, जो खासकर बस जिनको काम होता है कि ऐसे फ्री में बस दूसरों के मामलों में टांग अड़ाना, उनको सलाह देना, जिसका उससे कोई लेना देना भी नहीं है, उनको बस वो कहते हैं ना कि हरियाणवी में एक कहावत होती है कि मतलब फ्री के स्वाद लेना, तो उन लोगों की बस यही होता है कि उनको बस मौका चाहिए होता है कि किसी के देखो यार तूने तो ये कर दिया। और ये हमेशा भी याद रखिएगा कि बोलने वाले के जो मुंह होते के कहते कि जितने मुंह उतनी सारी बातें। अब मान लीजिए कुछ आपके आपने अच्छा कर लिया, मान लीजिए आपने घर में कोई अच्छे से चीज़ खरीद के लेकर आए हैं आप, मान लीजिए कोई एक टीवी खरीद लेकर आए, खरीद कर ले आए आप, तो क्या कहेंगे, तो देखो यार तू टीवी खरीद के लेकर आया, तुमने मुझसे बता देता मैं तुम्हें वहां पर इतना अच्छा दिला देता और वो इतना सस्ता दिला देता, तो इस तरह की वो बातें करेंगे। लेकिन अगर आप, अगर आप मान लीजिए तो छोटा टीवी ले आते हैं तो कहते हैं यार क्या तेरा स्टैंडर्ड है, तू ये ले आया वो ले आया। मतलब क्या होता है कि जैसे वो कहानी भी पुरानी कहावत है कि ये दो, एक मियाँ बीवी ऐसे रास्ते से जा रहे थे और एक उन्होंने एक गधा एक साथ में था, तो वो गधे को लेके चल रहे थे, पैदल चल रहे थे। तो कुछ लोग सामने से आए तो उन्होंने देखा कि देखो कितने बेवकूफ़ लोग हैं, गधा साथ में चल रहा है और ये पैदल ही चल रहे हैं। तो लोगों के देखो ये बात कही, तो लोगों की मान के उन्होंने क्या किया कि वो दोनों उसके ऊपर बैठ गए, दोनों पर बैठ गए तो फिर वो चलने लगे। तो फिर कुछ लोग और सामने से आए, उन्होंने देखा देखो कितने अत्याचारी लोग हैं, कितनी गर्मी पड़ रही है और एक बेजुबान जानवर के ऊपर दोनों के दोनों बैठे हैं, इनको इन पे क्या इनमें थोड़ी सी भी दया रहम नहीं। तो इस तरह की बातें करेंगे। उसके बाद अगर उन लोगों की मान के वो उतर भी जाएंगे, जाएंगे तो उसके बाद आगे चल के जैसे फिर वो एक बैठ जाता है, मान लीजिए वाइफ बैठ गई और हस्बैंड पैदल चल रहा है, तो इस तरह की बातें करें। खैर हम ये कहानी आगे करेंगे, फिलहाल हमारे साथ एक और कॉलर जुड़ गए। हेलो।
हेलो।
हाँ जी नमस्कार जी।
नमस्कार जी।
हाँ जी, क्या नाम है आपका?
मुकीम।
मुकेश।
हाँ जी।
हाँ जी, कहाँ से बात कर रहे हो मुकेश?
जींद से।
जींद से मुकेश जी बात कर रहे हैं। आ, क्या करते हैं मुकेश आप?
क्या सर है?
कौन सी क्लास में पढ़ते हैं आप?
नाइन्थ में सर।
नाइन्थ क्लास में?
Yes sir.
अरे बड़ी अच्छी बात है। अच्छा तो बताओ पढ़ाई वगैरह हो रही है या नहीं हो पा रही?
क्या सर है?
पढ़ाई, पढ़ाई कैसी चल रही है?
ऑनलाइन हो रही है सर।
अच्छा ऑनलाइन हो रही है पढ़ाई। अच्छा ये बताओ कि ऑनलाइन पढ़ने में मजा आ रहा है या फिर पहले जैसे स्कूल में जाते थे टीचर्स के साथ ऐसे हंसी मजाक भी होता था, पढ़ाई होती थी, वो अच्छी थी या ये अच्छी है?
नहीं सर, ऑनलाइन में मजा नहीं आता, जब स्कूल में जाते थे तो फिर मजा आता था।
फिर एक ये भी तो है ना जैसे कि, अ, स्कूल में जाते थे तो पिटाई भी हुई होगी स्कूल में, बट अब पिटने का भी कोई भय नहीं ऐसा तो है इस तरह का नहीं।
सर। सर। सर आपका टीवी में सर रेंज नहीं आ रही सर, यार रुक रुक के आता है चैनल सर।
अच्छा रुक रुक के चैनल चलता है। चलिए हम हमारे जितने भी ऑपरेटर हैं उनको कहेंगे कि वो इस चीज़ का ख्याल रखें।
यस
आप हमारे जो दर्शक हैं वही हमारे सब कुछ हैं। चलिए मुकेश, बड़ी अच्छी बात और आपने अपने बताया, हमारे थोड़ी सी कमियां बताई तो बड़ा अच्छा लगा।
यस सर।
Thank you so much Mukesh call करने के लिए। Thank you.
ठीक है सर।
ओके जी। तो, अ, फिलहाल वही चीज़ें, क्योंकि स्कूल के बच्चे थे तो हम इनसे वो बातें नहीं कर सकते थे इस बारे में, टॉपिक के बारे में, बट फिर भी अच्छा लगा कि मुकेश बता रहे थे कि जैसे बताया कि एक फीडबैक हमारे लिए दिया तो हम ज़रूर उसको कंसीडर करेंगे और कोशिश करेंगे कि हमारे दर्शकों को किसी तरह की परेशानी ना आए। इंटरटेनमेंट के हम कोशिश करते हैं क्योंकि देखो lockdown तो चल ही रहा है, लोग घरों में अभी भी कैद हैं, तो एक टीवी का इतना बड़ा अब साधन बन गया है टाइम पास करने का, इंटरटेनमेंट का इतना बड़ा, तो लोगों को हम भी कोशिश करते हैं कि उनके मनोरंजन में किसी प्रकार की कोई कमी ना आए। तो मैं अपनी जल्दी से कहानी कंप्लीट कर देता हूँ। तो जब वाइफ वो चल रही थी और हस्बैंड पैदल चल रहा था तो लोगों ने कहा कि देखो कैसी वाइफ है, मतलब कहते हैं कि पति परमेश्वर होता है कि पति तो पैदल चल रहा है और ये बैठ के चल रही है, तो इस पे भी ऐसे ताना मार दिया। उसके बाद वो ताना सुन के उन्होंने फिर वापिस हस्बैंड बैठ गया और वाइफ बेचारी चलने लगी। तो क्या हुआ, कुछ लोगों ने देखा देखा कि यार कितना निर्दयी पति है, मतलब खुद तो बैठ के चल रहा है और बेचारी देखो ये इतनी कड़ी धूप में नंगे पैर वाइफ चल रही है। तो लोग फिर उस पर भी कहने लगे। मतलब कहने का अभिप्राय ये है कि लोगों का काम होता है, चाहे आप कुछ भी कर ले, वो हमेशा उस चीज में जरूर अपने कुछ ना कुछ बातें जरूर ऐड करेंगे। तो कोशिश कीजिए कि हमेशा अपने हिसाब से चलने की कोशिश कीजिए। कोशिश कीजिए कि जैसे मान लीजिए कि, क्योंकि देखिए अगर आप कामयाब होते तो डेफिनेटली जो भी पैसा कमाओगे, जो भी नाम कमाओगे, रुतबा कमाओगे, वो स-, आपके लिए होगा। और जो भी अगर हानि होती है आपके जीवन में, आपके कोई भी किसी प्रकार की परेशानी आती है, तो कोई आपके साथ खड़ा नहीं होगा। तो जो भी करेगा वो आपके लिए कीजिएगा और कोशिश कीजिएगा कि जिस तरह के, देखिए कहते हैं कि शादी का मामला, रिश्तों का मामला, ये बहुत ही अहम होते हैं। इनको लोग क्या मानते हैं कि आज के टाइम सिर्फ वो पैसा नौकरी देखते, बट ये नहीं देख रहे कि वो इंसान कैसा है, क्योंकि रिश्तेदारी जो जीवन है बहुत लंबा चलने वाला है। और अगर, अ, जब तक हस्बैंड और वाइफ की जो सोच है वो, अ, सेम नहीं होंगी तो वो जीवन नहीं कटेगा, परेशानियां बहुत आएंगी। मैं एग्जांपल देना चाहूंगा, कुछ दिन पहले मेरी, अ, अ, एक मेरी नॉलेज में एक शादी हुई थी। तो मेरा एक जो जानकार था वो सीआईएसएफ में इंस्पेक्टर लगा हुआ था। तो शादी हुई बड़ी धूमधाम से, धूमधाम से शादी हुई, खूब पैसा खर्च हुआ, इतने हजारों रिश्त-, म-, मेहमान भी आए, रिश्तेदार आए, सब इतना मतलब पैसा खूब लगाया। और लड़की वालों ने भी इतना सारा पैसा भी दिया, दहेज भी दिया, और वो भी मतलब ये कह रहे थे कि देखो हमारी बेटी की शादी एक सीआईएसएफ इंस्पेक्टर इतने बड़े उसमें हो गई, उसके साथ आठ ज-, किले भी आते हैं, तो हमारी बेटी तो ऐश करेगी, ये करेगी। लेकिन क्या हुआ कि जैसे ही वो बेटी, अ, उनके घर में गई तो वही चीज़ें, क्योंकि जो सास के साथ विचार नहीं मिले, फिर धीरे-धीरे घर में जो, अ, लड़ाई झगड़े भी होने लगे, हस्बैंड के साथ भी वो सारी चीज़ें नहीं समझ पाया, तो काफ़ी रोती रहती थी बेचारी, वो सहन करती थी, बट वो क्या कर सकती थी। समाज वाले वो तो होते कि देखो भाई फलाने की लड़की तो भाई इतने बड़े घर में गई, वो तो ऐश कर रही है, लेकिन ऐश तो उस लड़की को पता था ना वो क्या कर रही है, किस दौर से गुजर रही है, बता फैमिली वालों को भी कैसे बताई, इतना पैसा भी लगा, इतनी चीज़ें भी, तो वो लड़की इतनी डिप्रेशन में आ गई, सुसाइड करने की सोचने लगी कि फैमिली वाले भी अब क्या बोलेंगे, क्या कहेंगे, क्या समाज सोचेगा कि ये तो इतनी बुरी है, कल आ रही है। तो इतनी सारी उस लड़की को प्रॉब्लम फेस करनी पड़ी, वो घुट घुट के जीने लगी। फाइनली उसने अपने एक भाई को बोला कि मैं ऐसे ऐसे कर रही हूँ, तो भाई ने उस चीज़ को समझा और उसकी हेल्प की, और अब उन लोगों का रिश्ता जो है वो टूट चुका है, अलग हो चुके हैं। तो कहने की बात ये देखिए कि कितना सारी चीज़ें हुई, इतने रिश्तेदार भी आए, लेकिन जब क्योंकि सिचुएशन जो हैंडल करनी पड़ती है वो तो लड़की को ही करनी पड़ती है ना, कि उस घर में तो लड़की को ही जाना होता है। और लड़की समय दुनिया में जितनी भी I think 90 या 100% ऐसी लड़कियां होंगी जो हमेशा चाहती है कि पैसा चाहे कितना भी कम हो, लेकिन उसका हस्बैंड ऐसा होना चाहिए जो उसको समझे। क्योंकि देखिए लड़की के लिए घर छोड़ के आना, एक घर से दूसरे घर जाना बहुत बड़ी बात होती है। अपने जिस परिवार में वो रही, अपने भाइयों के साथ खेली, वो अपना परिवार छोड़ के दूसरे घर में जाती है, उसके लिए सब कुछ अनजाना होता है, कि उसे एक नई जगह होती है, तो उस जगह पे एडजस्ट करना बहुत बड़ी बात होती है। तो उस वक्त उसको यही होता है कि जो सबसे बड़ा उसका जो साथी होता है, जो समझ सकता है, वो उसका हस्बैंड होता है। तो हर जितने भी घर में हस्बैंड है, पति हैं, तो उनको समझना चाहिए कि उनकी वाइफ इतने सब कुछ छोड़ के आई है, उनके लिए आई है, अगर वो नहीं समझेगा तो कौन समझेगा। तो ये सारी चीज़ें समझनी चाहिए। और जितने भी जो बड़े लोग हैं वो, अ, I think जो हमारे माता पिता हैं, बुजुर्ग हैं, तो वो भी मैं ये नहीं कह रहा कि आप अपनी बेटी के लिए ये ना सोचे कि, अ, सब, देखो सुविधाएं सबको चाहिए होती हैं, क्योंकि आज इतनी महंगाई है, इतना कंपटीशन है, कोई सबकी, देखो मैं ये नहीं कहूँगा कि ये बुरी सोच है कि लोग, अ, सोचते हैं कि उनका मतलब दामाद अच्छा होना, अच्छी जॉब होनी चाहिए, अच्छी नौकरी होनी चाहिए, बिल्कुल होनी चाहिए। देखो सुख सुविधा का हक लेने का सबका हक होता है, लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट होता है कि वो इंसान की वो मेंटेलिटी, उसकी सोच कैसी है। तो आप ये चीज़ जरूर देखिए कि वो लड़का करता क्या है, कमाता क्या है, और ये चीज़ तो देखिएगा, साथ में उसके ये भी देखिए कि क्या उस लड़के की सोच कैसी है, क्या वो आपकी बेटी को खुश रखेगा, क्या आपकी बेटी उसको एक्सेप्ट करती है, तो उन दोनों की सोच मिल पाती है कि नहीं मिल पाती है। उसके अलावा उनका परिवार कैसा है, सास ससुर कैसे हैं, तो ये सारी चीज़ें देखकर ही आप उस रिश्ते को आगे बढ़ाइए, वरना क्या होगा, बस वही लड़ाई झगड़े मार पिटाई। और इतने सारे आ-, अब भी इंडिया में हम देखते हैं कि जो दहेज के जो केसेस हैं हर साल इतने ज़्यादा बढ़ते जा रहे हैं। और मोस्टली जो दहेज के जो केसेस होते हैं, एक सर्वे के मुताबिक पता चला कि वो मो-, अ, 70% वो झूठे होते हैं। उनकी असल में वजह सिर्फ यही होता है कि लड़ाई झगड़े। लड़ाई झगड़ों के बाद जो जितने भी वकील होते हैं, कि जो लड़की वाले होते हैं, जो लड़की वालों का वकील होता है, वो मोस्टली यही होता है कि देखो अगर आप चाहते कि आप अगर उनको सबक सिखाना चाहते हो या फिर आप चाहते हो कि आ, थोड़ा सा बदला पूरा हो जाए या उनको उनके किए की सज़ा मिले, तो आप दहेज का उन पर मुकदमा ठोक दीजिए, क्योंकि दहेज के मुकदमे में गवर्नमेंट की तरफ से बहुत ही सख्त नियम बनाए गए हैं। तो इस करके इसलिए जो दहेज के जो केस होते हैं वो 70% झूठे होते हैं, क्योंकि इसी तरह का प्रेशर उन पर बनाया जाता है। तो बहुत सारी ये चीज़ें होती हैं। बाकी आप ज़्यादा आज का थोड़ा सा मैं मानता हूँ कि टॉपिक थोड़ा सा सीरियस है और हमारे जो दर्शक हैं वो इस पर बोलने में हिचक आ रहे हैं, बट आप टेंशन मत लीजिए। अगर आप चाहते हैं कि देखो इस टॉपिक भी, आ, क्योंकि मोस्टली कई दिनों से बच्चे हमारे कॉल कर रहे थे, तो आप हिचकिए मत, आपके जो स्क्रीन पे नंबर चल रहा है उस पर आप कॉल करके हमें और भी बातें हमसे आप कर सकते हैं। इस टॉपिक से रिलेटेड नहीं कहेंगे, इससे इसके अलावा और भी जो बातें करना चाहते हैं, आप बताना चाहते हैं आप क्या करते हैं, आपके आसपास में किस तरह का माहौल है, कोरोना से आप कैसे लड़ रहे हो, किस, कितना आप ध्यान रख रहे हो, उसके अलावा आपकी व-, जो पढ़ाई से रिलेटेड बातें हैं और आपके खेल से रिलेटेड बातें हैं, या फिर जिस तरह से अभी जो कॉलर थे हमारे, आ, मुकेश जी, तो उन्होंने बताया था कि, अ, जो हमारे फीडबैक दिया, तो इस तरह से आप भी हमें कुछ भी बता सकते हैं। जैसे और भी इसके अलावा अगर आप चाहते कि आप haryana beats पे कोई भी प्रोग्राम आप चाहते कि आपका कोई मनपसंद प्रोग्राम शुरू हो जाए और उस प्रोग्राम में आप चाहते हैं कि आपकी जो मनपसंद गाने चलें, तो इस तरह की कोई भी रिक्वेस्ट आप चाहते हैं कि आपकी जो फरमाइश है उसको आप haryana beats के Facebook पेज पर जाकर आप कमेंट करके हमें बताइए कि आपको कौन सा गाना सुनना है या फिर किस तरह का प्रोग्राम में, या फिर AaoBaten Karein प्रोग्राम में आप चाहते हैं कि थोड़ा सा कुछ चेंज आए, या फिर कोई चाहते कि कोई टॉपिक आप हमें सुजेस्ट करना चाहते हैं कि इस टॉपिक पे हम वो सारी बातें करें, तो आप हमें वहाँ पर haryana beats के Facebook पेज पर जाकर आप वहाँ पर कमेंट्स करके या फिर इनबॉक्स में भी मैसेज करके आप हमें बता सकते हैं कि आपको क्या कहना हमारे बारे में, हमारे चैनल के बारे में, हमारे किसी प्रोग्राम के बारे में। तो किसी भी प्रकार का सुझाव, फीडबैक, कोई भी एडवाइस अगर आप देना चाहते हैं तो हमें वहाँ पर आप दे सकते हैं। उसके अलावा जितने भी haryana beats के आप प्रोग्राम हैं, जितने, अ, ब-, क्योंकि हमने बहुत सारे जो हमारे हरियाणा के आपके मनपसंद जो सेलिब्रिटी हैं, जो बड़े-बड़े जो कितने भी कलाकार हैं, मोस्टली उन सभी के हमने इंटरव्यूज़ कर रखे हैं। तो उनके बारे में, उनकी लाइफ से जुड़ी आप जितनी भी जानकारियाँ जानना चाहते हैं, क्योंकि बहुत से कलाकार आपके मन, मनपसंद कलाकार होंगे, तो उनकी बायोग्राफी, चाहे वो अजय हुड्डा हो, अनु काद्यान हो, प्रदीप बुरा हो, विकी काजला हो, और भी बहुत सारे गगन हरियाणवी हो, तो इतने रामेर मैला हो, राजू पंजाबी हो, और जितने भी सारे जितने भी आपके मनपसंद कला-, कलाकार हैं उनकी बायोग्राफीज तो है ही हैं, साथ ही उनके इंटरव्यूज भी हैं। तो आप haryana beats के यूट्यूब पेज पर जाकर वो सारी चीज़ें आप देख सकते हैं।
और उसके अलावा एक जो कोरोना के ऊपर देखो लेटेस्ट जो चीज़ें जो चल रही हैं आजकल, तो देखो कोरोना और lockdown ये सारी चीज़ें चल रही हैं, तो हम भी कोशिश करते हैं कि इस चीज़ से रिलेटेड कुछ ऐसा प्रोग्राम लेकर आएँ जो आपका एंटरटेनमेंट भी हो जाए उस चीज़ से और आपका नॉलेज भी बढ़ जाए। तो इसी को ध्यान में रख रख के हमने एक कोरोना अपडेट्स के नाम से हम वीडियोस बनाते रहते हैं और उसको लगातार हम haryana beats के यूट्यूब पेज पर और Facebook पर भी डालते रहते हैं। तो वहाँ पर भी आप वो चीज़ें वो देख कर अपने ज्ञान को तो बढ़ा ही सकते हैं, साथ ही आप अपने फ्रेंड्स के साथ वो शेयर करके आप बता सकते हैं कि किस तरह से कैसे कोरोना के केसेस बढ़ गए हैं और कितने बढ़ रहे हैं और जो करंट जो न्यूज़ चल रही है, तो वो सारी चीज़ें आप अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर सकते हैं। तो इस तरह से प्रोग्राम में आप देखते रहिए। तो बहुत सारे हमारे प्रोग्राम यूट्यूब चैनल पर, Facebook पर भी हम जो सोचते हैं कि देखो कि देखो कहते हैं कि इतना जो ज़माना है आज का, इतना एडवांस ज़माना है, तो सबका रहता है कि टीवी से तो आप इंटरटेनमेंट होते इंटरटेन होते रहे, साथ ही साथ सोशल मीडिया पर भी हम कोशिश करते हैं कि आपका वहाँ पर भी हम उतना ही ख्याल रखें, आपकी सारी ज़रूरतों का, आपकी मनपसंद जो चीज़ें हैं, जितने प्रोग्राम्स हैं, जितने शोज हैं, वो सारी चीज़ें हम चलाएँ। उसके अलावा हमने कोशिश करते हैं कि जितने भी जो टॉप टेन हर हफ्ते जो haryana beats पे जो टॉप टेन गाने चलते हैं, तो टॉप टेन में भी हम कोशिश करते हैं कि वो उसमें गाने आपके जितने भी मनपसंद टॉप टेन गाने हैं, आप बताइए कि आपका कौन सा मनपसंद गाना है, तो उसको भी हम कोशिश करेंगे कोई भी नया सॉन्ग तो वो भी आप अपनी चॉइस देकर, अपना वोट देकर उसको टॉप टेन में शामिल करवा सकते हैं। तो बहुत सारे प्रोग्राम्स हैं। उसके अलावा जो एक काफ़ी काफ़ी जो हमारे दर्शकों जो पसंद आ रहा है वायरल वीडियो, तो क्योंकि देखो हर किसी का ये lockdown की वजह से जितने भी हमारे दर्शक हैं, हर किसी के पास इतना जो सारा टाइम होता है कि अपने टैलेंट टैलेंट को शो को शो करने का कि वो किस तरह से उनमें क्वालिटीज़ हैं, क्योंकि किसी को डांस का शौक होता है, किसी को सिंगिंग का शौक होता है और किसी को ऐसे एक्टिंग का शौक होता है। तो हम चाहेंगे कि हमारे दर्शकों को कहना चाहेंगे कि आप में भी इस तरह का कोई भी इंटरेस्ट है, किसी प्रकार का कोई भी शौक है, तो उसको मत दबाइए। हमें बताइए कि आपको किस तरह प्रकार का टैलेंट है, आप में किस तरह की आप शौक रखते हैं, तो उसकी आप वीडियोज बना के हमारे जो वायरल वीडियो प्रोग्राम में आप अपनी वो वीडियो भेज दीजिएगा। हम कोशिश करेंगे कि उस पर आपकी जो वीडियो को उसको हम अपने प्रोग्राम में शामिल करें और आप उसके बाद अपने रिश्तेदारों को, अपने दोस्तों को सभी भी आप बता सकते हैं कि देखिए आप टीवी पर आए, क्योंकि हर किसी का सपना होता है कि वो टीवी पर आए और वो सारी चीज़ें करें। तो ये सारी चीज़ें आप हमारे प्रोग्राम्स में देख सकते हैं, वायरल वीडियो में आप देख सकते हैं टीवी पर। तो आज हम जैसे कि बातें कर रहे हैं कि शादियों के बारे में, कि लोगों की जो पुराने के ज़माने की जो सोच होती थी उसमें और आज की सोच में कितना बदलाव आया है। कहते हैं कि देखिए जो नियम, प्रकृति का जो नियम होता है वो वक्त वक्त पर बदलता रहता है। लोगों की जो समाज है, जो दौर होता है, वो एक खत्म होता है। मान लीजिए फिलहाल जो लोगों की सोच है, आने वाले सौ साल के बाद, पचास साल के बाद उस सोच में बदलाव आ जाएगा। और जो पहले की जो पचास सौ साल पहले की अगर हम बात करें तो उस वक्त लोगों की सोच अलग होती थी। तो यही होता है कि कई जो अच्छी चीज़ें होती हैं उसमें वो चेंज, अच्छी वो बुराइयों में बदल जाती हैं, कुछ जो बुराइयां होती हैं वो अच्छाई में बदल जाती हैं। तो इस तरह का जो बदलाव का जो नियम होता है समाज का, वो कहीं ना कहीं देखो वो लोगों की भी डिपेंड करता है कि उस चीज़ को आप कितना एक्सेप्ट करते हो। कहते हैं कि जो एक बुरा जो दौर हो गया, बुरी जो चीज़ें होती हैं, क्योंकि वही मैं ये नहीं कहूँगा कि पहले वाली ही चीज़ें सारी की सारी अच्छी थी। पहले के ज़माने में बहुत सारी जो चीज़ें होती थी वो बड़ी गलत होती, चाहे वो भ्रूण हत्या हो, सती प्रथा हो, दहेज का तो चलो मैं अभी कह रहा हूँ कि हाँ अभी चल रहा है, बट काफ़ी लोग हैं जो इस चीज़ को समझ रहे हैं, जो पढ़े लिखे लोग हैं वो मा-, वो भी मानते हैं कि दहेज लेना बहुत बुरी बात होती है। क्योंकि आज के टाइम पे जिस तरह से आ, क्योंकि लोग ये खुद इतने कामयाब और इतने पढ़े लिखे हो रहे हैं और ल-, लड़कियां भी इतनी ज़्यादा अब समझदार हो गई कि वो भी समझती है कि नहीं ये बिल्कुल गलत होता है। और भी बहुत सारे जो सोशल वर्कर हैं जो सामाजिक कार्य करते रहते हैं वो भी जागरूकता फैलाने के लिए गांव-गांव में जाकर लोगों को समझाते हैं कि ये चीज़ें गलत होती है। तो बड़ी अच्छी बात है कि लोग इस इस तरह की जो चीज़ों पे ध्यान दे रहे हैं कि हाँ ये चीज़ें गलत हैं और उनका पालन कर रहे हैं, तो बड़ी अच्छी बातें होती हैं। लेकिन कुछ लोग अब भी हैं जो मानते हैं कि जो कि ये तो, आ, भाई प्रथा है, पुराने ज़माने से चल रही आ रही है, हम तो उपहार दे रहे हैं, गिफ्ट्स दे रहे हैं, तो उन गिफ्ट्स के नाम पर, उपहारों के नाम पर कहीं ना कहीं ये चीज़ें भी गलत कर रहे हैं। लेकिन कोशिश कीजिएगा कि आप भी इन चीज़ों को अवॉइड करें, जो भी बुरी चीज़ें होती हैं, चाहे वो दहेज की हो या फिर कोई किसी प्रकार की हो। फिलहाल हमारे साथ एक और कॉलर जुड़ गए हैं। हेलो,
हाँ जी सर नमस्कार।
नमस्कार सर, क्या नाम है सर आपका?
सर धन्यवाद है।
रामनिवास जी।
हाँ जी सर।
हाँ जी सर, कहाँ से बात कर रहे हैं?
दिल्ली से कर रहा हूँ सर अभी तो।
अच्छा सर, दिल्ली से बात कर रहे हैं। अच्छा तो सर आज का जो हमारा टॉपिक है कि जैसे सर पुराने ज़माने में जो सोच होती थी कि बड़े प-, जो बड़े बुजुर्ग होते थे सर वो रिश्ता जो तय करते थे तो वो देखते थे कि परिवार कैसा है, इनका माता पिता कैसे हैं, लड़का कैसा है। लेकिन आज के टाइम पे सर जिस तरह से मोस्टली गांव में होता है कि लड़का नौकरी लगा होना चाहिए, उसके अलावा उसका कैरेक्टर कैसा, शराब पीता है, उससे कोई लेना देना नहीं होता। तो आपका सर क्या कहना है इस तरह की सोच पर सर?
नहीं सर मेरी तो शादी वादी हो चुकी है, मैं तो रेडी हूँ।
हाँ तो नहीं, मैरिड तो है सर, लेकिन जो सोच है ना सर आपके हिसाब से, मतलब ये कैसी है सर, गलत है?
नहीं सर मेरी सोच तो मैं तो एक सीधा साधा बंदा हूँ जी, जिम्मेदार का लड़का हूँ, किसान लड़का और मतलब कि नशे पते से दूर रहता हूँ जी मैं तो।
हाँ। नहीं सर आप तो दूर रहते हैं, जैसे मैं बताया ना कि जो मतलब लोगों की ना सोच मतलब गांव में इस तरह की होती है कि आ, भाई लड़का मतलब चाहे कैसा हो लेकिन नौकरी मतलब यह होना चाहिए, इस तरह की जो सोच होती है सर उस पर क्या कहते हो आप?
सर मैं तो कहता हूँ सब अपना अच्छा खर्चा लायक कमाएं और मतलब कि नशे पते से दूर रहें सर, ये सब अच्छी चीज नहीं है और सेहत का ख्याल रखें।
हाँ बिल्कुल सही बात है रामनिवास जी। और क्या क्या करते हैं सर आप?
सर मैं तो <clears throat> ऑपरेटर हूँ सर, मशीन चलाता हूँ मैं।
अच्छा अच्छा, ऑपरेटर और मशीन चलाते हो सर, क्या जेसीबी चलाते हो?
हाँ सर, Crane type, crane type machine.
अच्छा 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 सर, और दिल्ली में, दिल्ली के रहने वाले हो सर आप?
नहीं सर, मैं यूपी डिस्ट्रिक्ट मथुरा लगता है, श्री कृष्ण नगरी।
ओके ओके सर, बड़ी अच्छी बात है सर, और आपने अपने विचार हमारे साथ साझा किए। Thank you so much sir show में कॉल करने के लिए। Thank you जी। तो रामनिवास जी दिल्ली से बता रहे थे और अपने विचार हमारे साथ शेयर किए। तो इसी के साथ वक्त हो गया है हमारे दर्शकों से विदा लेने का, लेकिन जाने से पहले हम बताना चाहेंगे कि आप haryana beats के जितने भी प्रोग्राम्स आप देखना चाहते हैं तो haryana beats के यूट्यूब पेज पर जाकर आप वो सारे प्रोग्राम्स देख सकते हैं। उसके अलावा अगर आप हमारे किसी भी प्रोग्राम के बारे में कुछ भी सुझाव देना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि आपका कोई मनपसंद गाना हम टॉप टेन में शामिल करें या फिर टीवी प्ले करें, तो आप haryana beats के Facebook पेज पर जाकर वहां पर हमारे लिए कमेंट्स कर सकते हैं। तो कल फिर मुलाकात होगी आपसे ठीक एक बजे। तो सारे कामों से फ्री होकर आप टीवी के आगे बैठ जाइएगा और कॉल लगातार आप करते रहिएगा, अपनी बातें हमारे साथ शेयर करते रहिएगा। तो टाइम नोट कर लीजिए जी, कल एक बजे फिर से आपसे मुलाकात होगी। तब तक के लिए आप देखते रहिए haryana beats। राम राम।
कितनी सारी बातें होती है ना जिनका शायद हम जिक्र भी ना कर पाए,
और आज के टाइम पे किसी के पास समय कहाँ,
लेकिन आप फिक्र ना करें
क्योंकि हम लेकर आए हैं ऑल टाइम आपका फेवरेट शो AaoBatenkarein.
बातें जो है आपके और मेरे दिल के बेहद करीब।
तो ऐसी ही बहुत सारी बातें करने के लिए जुड़िए हमारे साथ लाइव प्रोग्राम में।
तो कॉल करने के लिए नंबर डायल करें zero one seven two four seven eight double four zero one. Ram Ram.
Ram Ram.